Hello friends, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। आज के इस candle wax reading में हम जानने की कोशिश करेंगे आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं इस रिश्ते के बारे में, आपके बारे में। अगर आप सिंगल हैं तो भी रीडिंग देख सकते हैं। अगर आप मैरिड हैं और आपकी मैरिड लाइफ में कुछ भी प्रॉब्लम्स हैं तो भी जानने की कोशिश करेंगे इस रीडिंग में कि आपके पर्सन या आपके पार्टनर जिन जिनको आप ऑलरेडी दिल दे बैठे हैं वो आपके बारे में क्या सोचते हैं। भले आप दोनों एक दूसरे से अलग हुए हैं और no contact सिचुएशन है, कुछ झगड़ा हुआ है, मिसअंडरस्टैंडिंग है, रिलेशनशिप में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, तो भी जानने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त आपके पार्टनर आपको याद करके क्या सोचते हैं, आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, या फिर आगे उनका डिसीजन क्या हो सकता है। ये एक जनरल रीडिंग है और सभी के साथ रेजोनेट जरूर करेगा। सभी राशियों के लिए रीडिंग है, टाइमलेस रीडिंग है। जब भी वीडियो देखेंगे आपके सिचुएशन के साथ जरूर मैच करेगा। साथ ही साथ हम इसमें कुछ ना कुछ आपको मोटिवेशन भी देते हैं, रेमेडीज भी बताते हैं ताकि आपका रिश्ता फिर से जुड़ जाए, जल्दी जुड़ जाए और मजबूत रहे। तो चलिए, अगर आपने प्यार किया है और अभी आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं। हम जानने की कोशिश करेंगे candle wax reading के थ्रू कि आपकी ज़िंदगी में या आपके लाइफ में क्या होने वाला है। प्लीज़ फ्लेम के ऊपर फोकस करके अपने पर्सन को याद कीजिए, उनका नाम लीजिए तीन से सात बार। एंजल्स और यूनिवर्स प्लीज गाइड करें, एंजल्स और यूनिवर्स प्लीज गाइड करें, एंजल्स और यूनिवर्स गाइड करें, archangel Michael, archangel Gabriel please guide करें। तो ऐसा लगता है ना कि अगर आपका रिश्ता बहुत दिन से मतलब दूरियां हैं इस रिश्ते में, या फिर आपके पार्टनर बात नहीं करते हैं, अचानक बदल गए हैं, ऐसा भी यहाँ पर मुझे लगता है, लेकिन आपसे जुड़ते हुए मुझे नजर आ रहा है। ये टाइम ना आपके ऑलरेडी जैसे कि लिखा हुआ था, ये सेपरेशन जो खत्म हो गया है, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। आप दोनों को अलग रहना या अलग होना ये आपकी तकदीर में शायद लिखा हुआ था, या फिर ऐसा वक्त आपके क्रिएट किया था यूनिवर्स ने, क्योंकि ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर जो हैं आपको उतना रिस्पेक्ट नहीं देते थे या इस रिश्ते को समझने की कोशिश नहीं करते थे, आपको समझने की कोशिश नहीं करते थे, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई देता है। या फिर जितना आप प्यार करते थे इस पर्सन को, या ये पर्सन को लेकर जितने आप चिंतित रहते थे, अपने फ्यूचर के लिए आप कमिटमेंट चाहते थे। ये पर्सन मुझे कुछ सीरियस नहीं दिखाई देते हैं। हर बार ये पर्सन ने ना सब कुछ लाइटली लिया है। इनको लगा ना कि शादी या प्यार गुड्डा गुड्डी का खेल जैसा, मतलब बहुत इजीली लेना, इस टाइप के पर्सन मुझे दिखाई देते हैं। आपके प्यार को नहीं समझना, इसलिए ये डिफरेंस आ गया आप दोनों के बीच। और अभी ये पर्सन को सब कुछ समझ में आ गया कि क्या होता है प्यार और क्या होता है चाहना, दिल से चाहना। तो ये पर्सन बदलने की कोशिश करते हैं अपने आप को, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई देता है। क्योंकि ना जब आपको पता चलता है कि बहुत कुछ बुरा होता है आपकी ज़िंदगी में, तो थोड़ी देर के लिए आपको वहाँ पर पॉज कर लेना बहुत ज़रूरी है। सोचना चाहिए कि मेरा कहाँ पर मेरी गलती हो रही है। और ये पर्सन की अभी आ, समझ में आ गया कि गलती इनसे कहाँ होती है। शायद इनका ईगो और एटीट्यूड प्रॉब्लम हो सकता है, जहाँ पर ना हमेशा अपनी मन मर्जी करना, आपकी बात कोई मान नहीं मानना, या फिर आपको बिल्कुल इग्नोर करना, मतलब ये जैसा चाहते हैं वैसा ही होगा। सिंपल एग्जाम्पल यहाँ पर अगर बताएं तो ऐसा है कि अगर आप किसी रेस्टोरेंट में गए हैं और आपकी मनपसंद का खाना खाना चाहते हैं, तो भी ये पर्सन बोलेंगे कि नहीं, जो मुझे पसंद है ना वही तुम खाओ। उस टाइप का ये पर्सन हो सकते हैं थोड़े से। तो अब ये पर्सन समझ गए हैं कि हर एक को फ्रीडम है और आप किसी को ज़बरदस्ती ना उनकी जो लाइकिंग है या उनके जो जो भी उनको पसंद है करने से आप नहीं रोक सकते, या जैसा वो सोचते हैं, क्योंकि भगवान ने सबको अलग-अलग बनाया है। तो आप अलग हो सकते हैं, आपके पार्टनर अलग हो सकते हैं, लेकिन आपके दिल जुड़ गए, एक दूसरे को आप लोगों ने पसंद किया और रिश्ते आगा, रिश्ता आगे बढ़ा। तो ये पर्सन ऐसा है ना कि आपकी तरफ अट्रैक्टेड मुझे लगते हैं, आपको पसंद करते हैं जो आपके पार्टनर हैं, इनको आप बहुत खूबसूरत लगते हैं, बहुत हैंडसम लगते हैं, लेकिन इनका ईगो एटीट्यूड का प्रॉब्लम मुझे दिखाई देता है, जिसकी वजह से ना ये पर्सन दूरियां बना लेते हैं या फिर ज़्यादा टाइम के लिए नाराज़ रहते हैं। ऐसी सिचुएशन मुझे यहाँ पर दिखाई देती है। इजी गोइंग नहीं है पर्सन। इसका मतलब कि अगर आप दोनों के बीच कुछ भी झगड़ा हुआ है तो उसे उसी टाइम सॉरी कहकर ख़त्म करना, ऐसा ये पर्सन नहीं करेंगे। हर छोटी-छोटी बात दिल पर लेना और उसे याद रखना, ऐसी सब चीज़ें ये पर्सन करते हुए मुझे यहाँ पर फील होता है। नंबर थ्री यहाँ पर बहुत स्ट्रांगली उठकर आए हैं। नंबर थ्री मुझे दिखाई देता है, नंबर सेवन यहाँ पर दिखाई देता है। नंबर सेवन और थ्री ये बहुत स्ट्रांगली यहाँ पर दिखाई देते हैं। नंबर सिक्स भी दिखाई देता है। Three six seven, seven three six ये कुछ नंबर हो सकते हैं। राशि जो मुझे यहाँ पर दिखाई देती है उसमें मेष राशि, एरीज, नेक्स्ट है जेमिनाई मिथुन राशि, नेक्स्ट यहाँ यहाँ पर है सैजिटेरियस धनु राशि, स्कॉर्पियो वृश्चिक राशि, नेक्स्ट है सिंह राशि लीवो, नेक्स्ट साइन यहाँ पर है टॉरस वृषभ राशि। ये कुछ राशियां मुझे फील होती हैं यहाँ पर। तो आपका सपना मुझे यहाँ पर ऐसा दिखता है ना कि एक जैसे कि नॉर्मल कपल हो, एक दूसरे को समझना या फिर जैसे वो सोचते हैं कि शादी मतलब दो लोग मिलकर ज़िंदगी का सफ़र आगे बढ़ते हैं, ज़िंदगी के सफ़र में आगे बढ़ते हैं, तो वही आप चाहते हैं। आप नहीं चाहते कि बहुत लग्जरी लग्जरियस लाइफ हो या बहुत कुछ आपके पास हो। आप चाहते हैं कि इस पर्सन का प्यार आपके लिए काफ़ी है जीने के लिए या आपको खुश रहने के लिए। आप इंडिपेंडेंट हो सकते हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पर लगता है, क्योंकि सिंह राशि आई है तो आप बहुत स्ट्रांग हैं, कॉन्फिडेंट हैं, खुद के पैरों के ऊपर खड़े हैं, ऐसा मुझे लगता है। आप जॉब करते होंगे, इस पर्सन के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहेंगे ज़िंदगी भर। या इस पर्सन से आपको आ, ऐसा नहीं है कि इनके पैसे के पीछे या इनके नाम के पीछे आप भाग रहे हैं। सच्ची दिल से आपने प्यार किया है और निभाना चाहते हैं, और आप यही चाहते हैं कि पर्सन भी आपके फीलिंग्स को समझे और प्यार निभाए। आपको टाइम पास नहीं करना चाहिए, ना ही उस टाइप के आप पर्सन हैं जिनको टाइम पास करना पसंद है या फिर जो पार्टनर्स बदलते रहते हैं उस टाइप के आप बिल्कुल नहीं हैं। आप इसी पर्सन के साथ फेथफुल रहना चाहते हैं ज़िंदगी भर। ऐसा लगता है ना कि आपने जब बचपन से ही सुना है जन्मों जन्मों का रिश्ता, तो वैसा आपको लगता है कि इसी पर्सन के साथ आपका जन्मों जन्मों का रिश्ता हो। ऐसा लगता है ना कि आपको फील होता है उस पर्सन के साथ एक अट्रैक्शन, um, या फिर आप दिल से उस पर्सन को प्यार करते हैं, दिल से चाहते हैं। सब कुछ समझ में आता है इस पर्सन के बारे में, उनका चेहरा देखकर, इनके आवाज़ सुनकर आप में वो फीलिंग्स भी जाग जाती हैं कि यही मेरा कोई ना कोई किसी ना किसी जन्म में इसी पर्सन के साथ रिश्ता रहा होगा। एक अपनापन सा लगता है आपको।
और इसकी वजह से आप बहुत परेशान हैं ना कि ये पर्सन आपको क्यों नहीं समझ पाते, इतना सब होने के बाद इतना आपने कुछ किया इस पर्सन के लिए, फिर भी आपको नहीं समझ सके ये पर्सन, इस बात का दुख आपको होता है। तो पर्सन की एनर्जी की अगर बात करें ना, तो ये पर्सन ऐसा लगता है कि करियर के ऊपर भी फोकस्ड है और ऐसा भी है ना कि इनको बीच-बीच में आपकी याद आती तो है, ऐसा नहीं है कि नहीं आती है। इनको ऐसी चीज़ें हैं ना इनके सामने आ जाती हैं जो आपकी याद दिलाती है। इनकी फ़ोन में आपके पिक्चर्स हो सकते हैं, फ़ोटोज़ हो सकते हैं, जो बार-बार इनके नज़र के सामने आते हैं और फिर वो यादों में खो जाते हैं आपके। ऐसा भी मुझे यहाँ पर लगता है। तो आपके लिए पर्सन के दिल में फीलिंग्स हैं, ये समझ सकते हैं कि आप कितना प्यार करते हैं, आप कितना चाहते हैं, क्या-क्या किया आपने इस पर्सन के लिए, सब याद है। लेकिन अभी इनका मन ऐसा है ना, डाइवर्ट हो चुका है किसी चीज़ में, जैसे कि ना इन्होंने आपके ऊपर का फोकस हटाकर किसी और चीज़ में डाल दिया है, ऐसा मुझे यहाँ पर महसूस होता है। जैसे कि करियर के ऊपर हो सकता है, या फिर ये प्रमोशन चाहते हैं, इंक्रीमेंट चाहते हैं, अगर बिजनेस करते हैं तो उसके ऊपर फोकस लगते हैं। पैसे कमाने के पीछे मुझे यहाँ पर लगता है पेंटिकल्स की एनर्जी दिखाई देती है। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन के पर्सन हो सकती हैं, मकर राशि और वृषभ राशि या फिर कन्या राशि के पर्सन हो सकते हैं आपके पार्टनर। इनका बर्थडे भी अप्रैल में होगा या फिर नवंबर दिसंबर में भी हो सकता है बॉर्न, या आप हो सकते हैं, ऐसा भी मुझे फील होता है यहाँ पर। तो ये पर्सन के हॉरोस्कोप में या पत्रिका में ना राहु या केतु का दोष हो सकता है, जहाँ पर अगर इनके पास दिमाग है तो इनको फिजिकली कुछ काम नहीं कर सकते, इन, इनके पास अगर दिमाग नहीं है तो बहुत कुछ करना चाहते हैं, ऐसा भी होता है। और आप ऐसे पर्सन हैं ना कि आप भले चाहकर भी इस पर्सन का स्वभाव को नहीं बदल सकते। आपने कोशिश की है इनको बताने के लिए कि इनमें क्या अच्छाइयाँ हैं, क्या बुराइयाँ हैं। ये सच बात है, इलेक्ट्रिसिटी आ गई अभी, कि आपने बहुत कोशिश की है इस पर्सन को समझाने की, इनकी गलतियाँ दिखाने की। आप लगता है स्ट्रेट फॉरवर्ड है, आपको जो गलत लगता है वो गलत है, भले आपका बॉयफ्रेंड हो या आपके पिताजी हो या कोई भी हो, आप उसी टाइम बोल देते हैं वो। ये एक अच्छी बात है आपकी, मुझे नज़र आती है यहाँ पर कि जो है वो है, चाहे फिर वो कोई भी हो, जो गलत है वो गलत है। तो ऐसे स्ट्रेट फॉरवर्ड का स्वभाव आपका इस पर्सन को थोड़ा सा खटक जाता है। मतलब इनको लगता है ना कि भले इनकी गलती भी है ना तो भी आप छोड़ दो, मान लो।
लेकिन आप रेडी नहीं है अपने आप को बदलने के लिए, जो बहुत अच्छी बात है। आप किसी और के लिए अपने आप को नहीं बदल सकते, नहीं बदलना चाहिए। जो आप हो वही आप हो। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है आपने ना प्यार किया, प्यार निभाया, विश्वास रखा, भगवान के ऊपर विश्वास रखा, एंजल्स के ऊपर विश्वास रखा। ऐसा नहीं है कि आपने छोड़ दिया। आप मैनिफेस्टेशन करते हैं, आप मंदिर में जाते हैं, आप ये भी प्रे करते हैं कि मेरे नसीब में ये पर्सन है तो मुझे मिलेगा, लेकिन उसे एक अच्छा इंसान बनाओ, ये भी आप मांगते हैं भगवान से, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई देता है। तो ऐसा भी है ना यहाँ पर कि ये पर्सन थोड़े से कंफ्यूज टाइप के हो सकते हैं, इनके मूड स्विंग्स भी हो सकते हैं। जैसे कि आज अगर अच्छी तरह से बात करें ना तो कल कैसा होगा उनका स्वभाव पता नहीं। आज अगर प्यार से बात करते हैं तो कल आपको इग्नोर भी करें ये पर्सन। तो कभी-कभी आप डर जाते हैं कि इस पर्सन के साथ आपको आगे बढ़ना चाहिए फ्यूचर में या नहीं। लेकिन रीडिंग में मुझे ऐसा दिखाई देता है ना कि ये पर्सन धीरे-धीरे ही सही लेकिन एक सही रास्ते पर आएंगे, क्योंकि हर कोई भटक जाता है ज़िंदगी में, कभी-कभी गलत फैसले ले लेता है, कभी-कभी गलत रास्ते पर चला जाता है, लेकिन एक ना एक दिन इस इंसान को होश आ जाता है और उसको सच्चाई का पता भी चल जाता है। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है ना कि ये पर्सन को क्या सही क्या गलत, इनकी क्या गलती है, इनसे क्या गलतियाँ हो रही है, उसके बारे में ये सोचने लगे हैं, ऐसा मुझे लगता है। और कुछ ही दिनों में मुझे यहाँ पर लगता है इनमें वो ट्रांसफॉर्मेशन आ जाएगा, एक नया बदलाव, एक नई शुरुआत आपके साथ करने करने चाहेंगे ये पर्सन, और पहले जैसे बनेंगे, जैसे कि स्टार्टिंग में ये पर्सन थे आपके साथ वैसे ही हो जाएंगे, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। तो जो भी आप कर रहे हैं, जैसे कि अगर आप मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं तो आपको करते रहना है। यहाँ पर जो लेटर्स मुझे दिखाई देते हैं ना, उसमें एस लेटर प्रोमिनेंट है, बहुत ही वाई लेटर यहाँ पर है, उसके बाद यहाँ पर एक्स है, आर है, सी लेटर दिखाई देता है, एच लेकर एच लेटर दिखाई देता है, यहाँ पर मुझे जे लेटर दिखाई देता है और आई लेटर भी दिखाई देता है, टी लेटर भी यहाँ पर है। ये आपका नाम का पहला अक्षर हो सकता है या आपके पार्टनर के नाम का।
तो अगर आपका रिलेशनशिप बहुत ख़राब है या फिर अचानक कुछ बदलाव आया है तो ना आपको रोज़ क्वार्ट्ज जो है नहाने के पानी में, जैसे कि ये जो टम्बल फॉर्म यहाँ पर है, ऐसा रो रॉ फॉर्म में भी आता है, जो आप नहाने की बकेट में डाल सकते हैं और वो पानी से नहा सकते हैं। इसमें क्या हो जाएगा, आपका हार्ट चक्रा जो है वो हील हो जाएगा। इस रिलेशनशिप में फिर से नज़दीकियाँ आने लगेंगे। रोज़ क्वार्ट्ज आपको ऑनलाइन मिलता है, आप रॉ फॉर्म में ले सकते हैं, ऐसे टम्बल स्टोन भी ले सकते हैं या फिर ब्रेसलेट भी पहन सकते हैं रोज़ क्वार्ट्ज का, इस टाइप का, जो आपका हार्ट चक्र सही से काम करने लगता है। आपको एक पॉजिटिविटी आती है आपकी ज़िंदगी में, भले ब्रेकअप है कुछ भी है, आप परेशान नहीं रहेंगे या उसी इंसान के पीछे अपना वक्त बर्बाद नहीं करेंगे। आप कुछ और सोचने लगेंगे और यही सोचेंगे, यूनिवर्स से यही प्रे करेंगे कि वो अगर पर्सन मेरी ज़िंदगी में है, मेरे तकदीर में लिखा है, वही मेरा डेस्टाइंड पार्टनर है, तो प्लीज़ मुझे फिर से मिलवाइए, और वो आपकी जो कामना है वो पूरी हो जाएगी। यहाँ पर फ्लेम आप देख सकते हैं बहुत ही तेज़ी से जलने लगी अभी, तो इमोशंस बढ़ते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं दोनों के दिलों में। इस रिश्ते को कायम करना चाहते हैं, ऐसी फीलिंग्स यहाँ पर मुझे महसूस होती हैं। मतलब आपसे अलग होकर ये पर्सन परेशान है, आपसे फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे, फिर से इनको अटैचमेंट होता है। अभी तक डी अटैचमेंट था आप दोनों के बीच, सेपरेशन पीरियड शुरू था, लेकिन जल्द ख़त्म होकर आप दोनों एक हो सकते हैं, ऐसा भी ये कैंडल मुझे कहता है। यहाँ पर मुझे महसूस होती है एनर्जी। तो ये पर्सन की दिल में ना फीलिंग्स दिन ब दिन बढ़ती जा रही है आपके लिए, आपके बारे में सोचना, इनके सपने में आप आते हो ऐसा भी मुझे लगता है। ये डरते हैं आ, आपको खोने से, ऐसा भी मुझे लगता है। तो ये आपके डेस्टाइंड पार्टनर हो सकते हैं। तो प्लीज़ पॉजिटिव ज़रूर रहिए, पॉजिटिव मैनिफेस्टेशन ज़रूर कीजिए। आज के रीडिंग में इतना ही। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट किया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को, मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.